हिटन रन को लेकर के मामला अभी सुलचता हुआ नजर नहीं आ रहा है रोज कोई ना कोई नए बयान इसको लेकर के आ रहे हैं और अभी भी ये पूरा जो मामला है चर्चा का विशे बना हुआ है आई ये हमाई साथ लखनों में समय मौझूद है और हमाई सा रजिनीश मिश जी है जो कि उत्तर परदेश रोड़ रोडवेस करमचारी संग के प्रवक्ता हैं उनसे जानते हैं कि आखिर अब उनका स्टैंड क्या है और जो नए नहीं तरीके से बयान आ रहें सामने क्या सोचते हैं सर आपका बहुत स्वागत हैं जली जी मैं आपको बताओं मैं अकेल बादिक इद्यक्ष हैं सेंटर लेजिनल करमचारी वर्क और बकारपचारी संके मांसंह जी यह भी हमारे साथ खड़े होए हैं हम लोग साथ साथ मेंश् initiatives समस्या में अब बन लगातार आपके चैनल को भी देखा है Miss Channel on को मैं देख रहा हूं सरकार ने एक प्लैन कर रखा है सरकार ने प्लैन किया है कि कुछ मीडिया तंतर को छोड़ दिया है कुछ वकील को चुला मैंने कल देख रहा था सुप्रीम कोट के वकील सर्वोचनाले के बता रहे थे कि इससे कोई नुकसान नहीं होगा समझने में कलत पहिमी है वो कहरें कि वो बता कि आप चले जाएए एक बाँ बताईए मैं गाली लेकर जा रहा हूँ ये चालक है गाली लेकर जा रहे है और सामझे से कारवाला आके किसी को टकर बार देता है वो वक्त टकर खाने के बाद इनकी गाली के नीचे आ जाता है मार के तो वो चला गया पकड़े ये मोगे पर गए ये अगर रिकल जाते हैं वहाँ से तो ये सूचना दें कि साब फला गाली से वहाँ पे एक दुरगटना हो गई है पुलिस पूचेगी कि पहले बताईए आप को बोल रहे हैं इनका नमबर ट्रेस हो जाएगा उसके बाद इनका नाम पता नोट करेगा कार वाला जब नहीं मिलेगा तो वो केस तो इनके नाम आ जाएगा पुलिस तो मुक्त बाद लिगना लिगना है तो सबसे बड़ी समस्या तो ये कर चालक के सामने आ रही है न हमने इसके विरोध में नहीं होगी कानून आपना बनाएं कानून बनाएं लेकिन उनके लिए बनाएं जो शरापी के गाली चला रहे हैं जो दोसों की स्पीड में गाली चलाते एक बाद बता है मैं एतनी बड़ी गाली लेकर कोई बेक्त एक्सिडेंट करेगा अगर ड्राइवर तो कितिनी दूर भाग पाएगा किलोमेटर दो किलोमेटर तीन किलोमेटर के बाद में हमारा ड्राइवर चाहें ट्रक का हो चाहें बस का हो वो सिर्व इस्तलास में रहता है किया तो सुरच्य जगे मिल जाए या कही पुलीस इस्टेशन हम को मिल जाए जहां हमें पुलीस की मार से बचने के लिए हम कहीं जाके पुलीस के हवाले कर दें जाके गारी को और 90% हमारे चालग यही तो करते हैं फिर केस को बनाने की जरूत कानुन को आप जबर्दस्ती ये थोपने की आवस्षिक्ता क्या है और मैं देख रहा हूं कि पूरे पूरा इसको लगा दिया गया इसको लेकर कहीं कोई मंतरी का बयान आ रहा है कि सुप्रीम कोट के वकील अपनी आप दे रहें ज्यान देने से मतलब सुधार नहीं होगा आप जाते हैं मैंने मानी मंतरी जी अमेरिका गए वहां बिडेन गए फ्रांस गए जर्मनी गए जापान के कनाड़ा वहां की सड़के आप ने देखी लिकिन माइम आप देखिए जिस लेन में कार चलाने के लिए चोड़ी जाती है यहां तो पैदल के लिए जो बनाया गय तो आट्रोबेंटिक उसका चलान हो जाएगा आट्रोबेंटिक जो विदπως वे हैं के कृते से पैसा कर जाएगा दाज-जार उभा इज़ार का जूरवाना हो जाएंगा अपने या बंत होजाए है कोश्ज़ करेंगे अब आपकी क्या मांग है ये भी सुनी में आ रहा है कि अगर ये कानून नहीं रुका तो अनिश्चित काली जो हरतार पे आप लो जाएंगे मैं देखिए हम मजदूर हैं ये जितने भी चालक हैं हमारी कोई बहुत बड़ी वो मांग नहीं डिमांड नहीं सरकार थे लेकिन सरकार अगर जबरन हमें फसाने का काम करेगी जबरदस्ती हमारे उपर कोई कानून धोपने का काम करेगी मैं प्रधान मंतरी आपके चैनल के मादधम से आधरनी प्रधान मंतरी जी से आधरनी ग्रह मंतरी जी से मेरी यह पीले सभी चालगों की तरफ से कि इन गरीब चालगों का ध्यान रखा जाए हम जान बूच के कोई दुरघटना नहीं करते हैं दुरघटना के लिए आप स्ट्रक्चर तयार करें वैसी सड़के तयार करें आप यह कहें कि यहाँ बाईक वाला नहीं चलेगा यहाँ कार वाला नहीं चलेगा उसके बाजूद भी अगर हम से दुरघटना होती है तो जब कोई पैदल वाला हमारे सामने आयेका है नहीं तो दुरघटना का मतलब क्या हुआ आप पहले आप इस्टेक्चर को तयार करिए ना तो इस कानून में बतलाव करें और अगर करना है यह हिट एंडरन कानून उनके उपर लागू होता है जो रात में फुटपात में गाली चलातेते हैं शराप के नसे में बड़े-बड़े आई-एस के बच्चे आई-पी-एस क में अपना पूरा योगदान दे रहे हैं जो आप प्रदेश की जंता को एक दूसरे इस्थान दे पहुचाने का काम देश के लोगों को कर रहे हैं जंता की सेवा करने उनके उपर हिट और रन कानून लागू करने का कोई मतलब नहीं बनता है जैसे आपने कहा कि क्या है यह सारे चीजे जो दारू पी के चलाते उन पर लागू होनी चाहिए लेकिन सरकार के पास कोई दो सजेशन कोई दो सला इस कानून को ले करके कोई प्रावधान में बदलाओ मतलब प्रावधान में बदलाओ जैसे भी 10 साल की सजा है और 7 लाग रुपए का जुर्माना है उसम पच्छ भी पच्छ में नहीं है ना हमारा कोई शालक उसके विसरकार जो अच्छा काम करे हमें कोई दिक्कत नहीं उसमें लेकिन कम से कम ये तो ध्यान रखे कि आप जबरदस्ती किसी को ठोपने का प्रयास कर रहे हैं कहां से 7 लाग रुपिया एक ड्रावर देगा आप ब प्रावर चाल कि तो आप के ऊपर हमें 106 लाग उप करेंगे और यह पबलिक दोड़ाती है यह बहां बचाव में भागे को जरूरी और अगर तो सीथे-सीदे मुल्जी मों गए ना कि अगर हम सूचना पुलिस को महम दे रहे हैं तो आपको तो आपको सूचना दे ती से मेरा यही है कि जो लोग इसका दुर्प्योग कर हैं उनके खिलाब ये कानून लागों होना चाहिए उनके बदलाव करें सरकार के पाथ इस्ट्रक्चर है उनकी पुलिस है उनके तमाम बियुरुक्रेसी है लोगों को वह उनको सक्री करें ना उनके पाथ मशीन है शराप प महुत ने लगा रका है बराबर रास्ते में होती है सबकी शराब की जाती है कितने हमारे यहां तो कभी 55.000 करब्लप करीब बीस से पच्छी सजार के करीब चालक है है हमारे पात वहां तो हमारे पात हमारा इंक करें इनको सब करते जो निमीद कर्मचारि का मिलेगा उसी च्हमता हो जाएगी चालक पर चालक को तोरवाना भी भुगतने के आतिन होगा सरकार राज कर्मचारी घोसित करते इनको सबको कि राज कर्मचारी है जो कुछ होगा इस्टक्चर खड़ा करते तो यह अपना अगर किसी को बेतर मिलेगा पैसा मिलेगा तो भुगतने को भी तैयार हो जाएगा सारे कितने अड़ मंदित से लेकर जितने भी चालक है सब राज कर्मचारी हो जाएंगे सरकार घो उनको लेकर समझाने का प्रयास कर रहे हैं वो एक बार समझाएंगर उनके बच्चे से एक्सिडेंट हो जाता है यह तो समस्यात तब आएगी ना मैं जब किसी आईस के लड़के से जिसके पाल लाइसेंस नहीं होगा या उसकी पतनी से या उसकी बेटी से या आईपीएस क मंत्री के बेटे से जब धुरखटरा होगी और कहेंगे दूसरे चालक से जो नहीं कहते है ना कि चालक से कह देत तुम हाजिर हो जाओ अपने चालक से फिर ऑमना करके भाग जाएगा कि नहीं साहाब मैं हाजिर नहीं होगा दुद gent का सजा मुझे हो सकती है दुरघटना में जब उनका बच्छा जील जाएगा हिटरंडर कानून में इनके बच्छे को जील जाने उनकी पत्री को जेल होगी उनके नकी बेटी को जब जील जाने के नोबत आएगी तंप समझ में कहा है कि वो इसके विरोध निमें नहीं है लेकिन लागू किस पे करना चाहिए यह उन्हें बखुब यह में बता दिया है साथ में यह भी बताया है कि जो बयान आ रहे है उल्टे सीधे उस पे भी रोक लगनी चाहिए इसे भी ब्रहम फैल रहा है और अभी भी करमचारी अप बदलाव जरूर करना चाहिए तब तक यह लोग हटेंगे नहीं तो ऐसे और दिल्चस्प जानकारे की जुड़े मेरे साथ मैं लखनो से अंजली सिंग राजपूत न्यूज 18